नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel Ayurvedic उपचार में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं डायबिटीज़ के लिए डाइट के संबंध में। जी हाँ, डायबिटीज़ पेशेंट रोजाना कुछ एक जूस हैं जिनका सेवन करेंगे तो उनका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल हो जाएगा और वो स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकेंगे, स्वस्थ रह सकेंगे। डायबिटीज़ होने का मतलब है कि आपको अपने खाने या पीने की हर चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। ये सबसे पहली बात है जो कि समझनी बहुत ज़रूरी है। आपको कितना कार्बोहाइड्रेट खाना चाहिए या कितना खाना चाहते हैं और यह आपके ब्लड शुगर को किस तरह से प्रभावित करता है, आपके लिए ये समझना बहुत महत्वपूर्ण है। अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन कम कैलोरी पेय की सिफारिश करता है। जी हाँ, इसकी मुख्य वजह क्या है? मुख्य वजह है ब्लड शुगर को बढ़ने से रोकना। सही पेय चुनना आपको कई दुष्प्रभावों से बचाता है। अपने लक्षणों का प्रबंधन करें और स्वस्थ वजन बनाए रखने में इससे मदद पाएं। जी हाँ, अपने वजन को स्वस्थ रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो डायबिटीज़ को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। डायबिटीज़ में कौन कौन से पेय पी सकते हैं? पानी पी सकते हैं, दूध पी सकते हैं, बिना चीनी की चाय पी सकते हैं, लेकिन चाय कभी न पिए तो ही बेहतर है। बिना चीनी की कॉफ़ी पी सकते हैं, लेकिन इसको भी कभी न पिए तो ही बेहतर है। टमाटर या फिर V8 juice का सेवन कर सकते हैं। पानी क्यों? जी हाँ, जब हाइड्रेशन की बात आती है तो पानी डायबिटीज पेशेंट्स के लिए सबसे अच्छा विकल्प है, क्योंकि यह आपके रक्त शर्करा के स्तर को नहीं बढ़ने देता है। उच्च रक्त शर्करा का स्तर डिहाइड्रेशन का कारण बन सकता है। पर्याप्त पानी पीने से आपके शरीर को मूत्र के माध्यम से अतिरिक्त ग्लूकोज को खत्म करने में मदद मिल जाती है। इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन पुरुषों को दिन में लगभग 13 ग्लास पानी पीने की सलाह देता है, जबकि महिलाएं लगभग 9 ग्लास पानी पिएं तो बेहतर है। पानी के लाभ को बढ़ाने के लिए आप इसमें नींबू का रस, संतरे की स्लाइस, पुदीना या फिर तुलसी इत्यादि मिला सकते हैं, अदरक मिला सकते हैं, या फिर आप उसमें जीरे को उबाल सकते हैं तो भी पानी अच्छा हो जाएगा। पानी को गर्म करके पिएं और अच्छी बात है। इसके अलावा चाय क्यों पी सकते हैं आप, ये भी जान लेते हैं। चाय वैसे तो मैंने कहा कि कभी भी फायदेमंद नहीं है, लेकिन शोध से पता चला है कि ग्रीन टी आपके सामान्य स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। इसीलिए हमने कहा आप थोड़ा सा पेशेंस रख लीजिए। चाय कभी हम कहते हैं पीना है, कभी नहीं पीना है, लेकिन कौन सी चाय पीना है? औषधीय चायों के बारे में हमने बताया हुआ है, वो फायदा करती हैं। चाय का डायरेक्ट सेवन आपको नहीं करना है। यह आपके रक्तचाप को कम करने और हानिकारक LDL cholesterol के स्तर को कम करने में मदद करती है ग्रीन टी। इसीलिए ग्रीन टी का सेवन आप सभी करें, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। कुछ शोध बताते हैं कि दिन में 6 कप तक पीने से टाइप 2 डायबिटीज का खतरा कम हो सकता है, लेकिन ध्यान रखें कि एक दिन में कम से कम आपको और ज़्यादा से ज़्यादा दोनों ही स्थिति में 1 से 2 कप ही ग्रीन टी का सेवन करना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए। और अधिक अभी शोध की आवश्यकता है बात करें अगर डायबिटीज को लेकर के तो, लेकिन हाँ ये फायदेमंद है अगर ग्रीन टी का सेवन करें तो। और आप सभी चाय पीते ही हैं इसीलिए हमने बताया, या फिर जो कॉफ़ी पीते हैं उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। 2012 के अध्ययन में पाया गया कि कॉफ़ी पीने से आपके टाइप 2 डायबिटीज के विकास के जोखिम को कम किया जा सकता है। शोधकर्ताओं ने पाया कि प्रतिदिन 2 से 3 कप पीने वाले लोगों के लिए जोखिम का स्तर और भी कम हो गया। लेकिन इतना आपको नहीं पीना है, आपको सप्ताह में 2 से 3 दिन 1 कप ही पीना है, इससे ज़्यादा कॉफ़ी का सेवन न करें। औषधि की तरह प्रयोग करें तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। यह उन लोगों के लिए भी सही था जो कि प्रतिदिन 4 या अधिक कप पीते थे, लेकिन नहीं पीना चाहिए, नहीं तो आपको नुकसान भी इसके झेलने पड़ते हैं। आपको डायबिटीज़ के संबंध में फ़ायदा मिल जाएगा पर दूसरी बीमारियां होती हैं, तो इसीलिए सप्ताह में 3 दिन 1-1 कप इसका सेवन कर सकते हैं, इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कॉफ़ी में दूध, क्रीम या चीनी मिलाना आपके लिए अच्छा नहीं होगा। इसको बगैर मिलाए कॉफ़ी पिएं, यानी कि पानी में सीधे कॉफ़ी को उबाल करके पिएं तो आपको ये स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होंगे, अन्यथा नुकसान होने लगेगा। इसके अलावा सब्जियों का रस, जी हाँ, अधिकांश फलों के रस में बहुत अधिक चीनी होती है, इसीलिए आप टमाटर के रस या किसी भी सब्जी के रस के विकल्प को अपना सकते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियों, अजवाइन या खीरे के मिश्रण को मुट्ठी भर जामुन के साथ विटामिन और खनिजों की स्वादिष्ट बॉडी में आपूर्ति के लिए मिश्रित करें और इसका लाभ प्राप्त करें। इससे आपकी बॉडी में किसी भी विटामिन की कमी नहीं होगी, क्योंकि कई बार क्या होता है कि फल भी नहीं खाएंगे आप मीठे की वजह से, मीठा कुछ भी नहीं खाएंगे तो बॉडी में लोनेस आने लगती है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इस तरीके से बॉडी को मेंटेन करें। इसके अलावा कम वसा वाले दूध का सेवन भी कर सकते हैं। डेयरी उत्पादों में सहायक खनिज होते हैं, लेकिन वे आपके आहार में कार्बोहाइड्रेट शामिल करते हैं। हमेशा अपने पसंदीदा दूध के अनचाहे कम वसा वाले या स्किम मिल्क को चुनें। आप बिना दवा के ठीक हो सकते हैं डायबिटीज से, बस फॉलो करें ये डाइट प्लान को। आप डेयरी फ्री लो शुगर विकल्प जैसे कि फोर्टिफाइड अखरोट या फिर नारियल का दूध भी आजमा सकते हैं। ध्यान रखें कि सोया और चावल के दूध में कार्बोहाइड्रेट होता है, जी हाँ। और इसके साथ साथ अब बात करें अगर देशी नुस्खे की, तो सबसे बढ़िया है कि आप करेले का जूस सप्ताह में 1 या 2 दिन पी लिया करें। एक दिन सप्ताह में आपने करेले का जूस पिया, एक दिन आपने 2-4 नीम की पत्तियों को उबाल करके उसका पानी पी लिया सुबह सुबह, एक दिन किसी दिन आपने एलोवेरा का जूस पी लिया, एक दिन आपने चिरायता का जूस पी लिया। तो इस प्रकार से आप अपने आप को फिट रख पाएंगे और डायबिटीज जैसी बीमारी से बच पाएंगे। और डायबिटीज से बचना है तो सबसे अच्छी बात है कि आप अपने मोटापे को कंट्रोल करें और देर रात तक न जगें। रात को 9 से 10 के बीच में कैसे भी सो जाएं, सुबह 4 बजे तक जग जाएं। डायबिटीज के चांसेज वहीं पर 70% तक कम हो जाएंगे जो इसका पालन करेंगे। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।